नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं वीडियो री एग्जाम को लेकर। इस भर्ती में सचिव जी का बयान क्या है, नॉर्मलाइजेशन पूरा खेल कैसे बिगाड़ेगा, रिवाइज्ड की में भयंकर बदलाव और भैया dv result, dv और अंतिम परिणाम, इन सभी बातों को लेकर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। देखिए, सबसे पहली जो खबर है वो है सचिव जी के बयान को लेकर। देखिए, कल थी 29 सितंबर, ठीक है, और कल लेखपाल भर्ती के जो छात्र dv करवाने गए थे उनमें से एक हमारा मित्र भी था। तो करीब करीब 4 छात्रों ने सचिव जी से मुलाकात की वीडियो री एग्जाम को लेकर कि सर इसका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी होगा और इसकी रिवाइज की कब तक जारी होगी। तो देखिए, उन्होंने ये बताया कि इस भर्ती को हम ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, जल्द ही आपको इसका रिवाइज्ड आंसर की देखने को मिल जाएगी। ठीक है, उनका बयान ये था और उन्होंने इस बात के भी संकेत दिए कि ये भर्ती जो है हम फरवरी या मार्च तक फाइनल कर देंगे। ठीक है, फरवरी तक ये भर्ती जो है आप मान के चलिए कि फाइनल कर दी जाएगी, जो सचिव जी का बयान है। मतलब रिवाइज्ड आंसर की, dv result, dv करा के और फाइनल रिजल्ट, ये सारा काम जो है फरवरी तक फाइनल कर दिया जाएगा। और ये बहुत ही अच्छा संकेत है। देखिए, इतना भी कम नहीं है। यूपी ट्रिपल एस सी का अगर हम देखें तो कम से कम आ, रिजल्ट आने के बाद भी कम से कम 6-8 महीने ले जाता है। ठीक है, लेकिन उन्होंने फरवरी तक बोला है तो बहुत बढ़िया बात है और इस भर्ती को लेकर काफ़ी अच्छे संकेत उन्होंने दिए हैं। अब देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं रिवाइज्ड आंसर की को लेकर। देखिए, रिवाइज्ड की में आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है और शायद ये खबर आपको अभी तक किसी यूट्यूबर ने ना बताई हो जो आपको मैंने बताई है। और खबर यही है कि रिवाइज्ड आंसर की में आपको बहुत बड़ा उतार चढ़ाव देखने को मिलने वाला है। ये बिल्कुल पक्की बात है और इस बात को आप जो है नोट कर लीजिए। हर शिफ्ट में कितने कितने प्रश्नों पर चेंज होगा, कितने पर पूर्णांक मिलेगा, ये सब मैंने आपको बता दिया है। मतलब कुल मिलाकर जो है काफ़ी चेंजेस और काफ़ी पूर्ण अंक आपको देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, तो काफ़ी भयंकर बदलाव होगा और इस खबर का मेरी प्रमाण भी आपको मिल जाएगा रिवाइज्ड आंसर की जारी होते ही। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन को लेकर। देखिए, ये एक ऐसा वर्ड है जो किसी भी भर्ती का पूरा पासा पलट देता है। ठीक है, आपका जो साढ़े नौ हजार दरोगा भर्ती थी उसमें आपने देखा होगा कि भैया बीस बीस नंबर तक छात्रों कम हुए थे और बहुत स्कोर बढ़ा भी था। रेलवे में आपने देखा होगा, एसएससी में आपने देखा होगा। तो यहाँ जो है काफ़ी खेल किस्मत का होता है। ठीक है, अब आपका कुछ इस पर कहना यह हो सकता है कि सर यहाँ केवल चार शिफ्ट में एग्जाम था, जबकि एसएससी में, रेलवे में बहुत सारी शिफ्ट होती हैं, वहाँ चेंज होता है, यहाँ चेंज नहीं होगा। देखिए यहाँ भी चेंज हो जाएगा, है ना। और इस बात का प्रमाण भी आपको मैंने दे दिया है कि जो लोअर का लोअर पीसीएस 2019 का जो प्री परीक्षा का परिणाम जारी हुआ था, उस परिणाम में 25 से 30 नंबर तक छात्रों के बढ़े थे। और ये खुद बिल्कुल आपने बहुत लोगों के मुंह सुना भी होगा और जिसने एग्जाम दिया हुआ है उसको बेहतर पता होगा कि उनके नंबर इस तरह से बढ़े थे। ठीक है, और उस भर्ती का भी मैंने पूरा विश्लेषण किया था, तो यही मुझे पता लगा था कि 25 से 30 नंबर तक छात्रों का इन नंबर इंक्रीज हुए थे। ठीक है, हार्ड शिफ्ट वालों के। तो जो ये प्रक्रिया होती है ना, ये बहुत ही भयंकर प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में काफ़ी चेंजेस, उतार चढ़ाव आपको देखने को मिलने वाले हैं, चाहे चार शिफ्ट ही क्यों ना हो, है ना। लोअर जो प्री हुआ था वो भी चार शिफ्ट में हुआ था, तो वहाँ आपके 25 से 30 नंबर तक बढ़े थे। और दोस्तों आपको मैं बता दूं, खैर मैं लोअर प्री की बात नहीं कर रहा, मैं बात आता हूं वीडियो री एग्जाम को लेकर। यहाँ पेपर में काफ़ी डिफरेंस है, सीधी बात यह है, मैं केवल तथ्य वाली बात करता हूँ, हवा में तीर नहीं मारता। यहाँ अगर मैं शिफ्ट वाइज देखूँ, 26 की पहली और दूसरी, 27 की पहली और दूसरी शिफ्ट में काफ़ी डिफरेंस है, है ना। जो पहले शिफ्ट का पेपर है दोनों बिल्कुल अलग हैं दूसरी शिफ्ट के, है ना। यानी कि सेकंड शिफ्ट के दोनों, चाहे वो 26 सेकंड हो या 27 सेकंड हो, ये काफ़ी कठिन पेपर हैं और इनकी तुलना में काफ़ी आसान है 26 की पहली के और 27 की पहली के। तो यहीं से एक अनुमान लग जाएगा कि किस शिफ्ट में कितना स्कोर घटेगा, कितना बढ़ेगा। और ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि काफ़ी अंतर इन शिफ्ट में आ रहा है पेपर में। जब पेपर में अंतर आ रहा है ना, तो नॉर्मलाइजेशन में भी आपको काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। और मैंने आपको बता दिया कि 26 की सेकंड शिफ्ट वालों के करीब करीब 17 से 20 नंबर तक आपके बढ़ सकते हैं, ठीक है। और 27 सेकंड वालों के अगर बात करूं तो कम से कम 15 से 17 नंबर तक आपके बढ़ सकते हैं।
ठीक है, तो काफ़ी चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं और इसका जो है आपका प्रमाण भी आपको डीवी के रिजल्ट के टाइम देखने को मिल जाएगा। और जब इसका डीवी का परिणाम जारी होगा तो वहाँ अनुमान लग जाएगा कि किस शिफ्ट में कितना बढ़ा है और कितना घटा है। ठीक है, हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी जो है स्कोर कार्ड जारी नहीं करेगा। ठीक है, बाकी बच्चों के नंबर देखकर अनुमान लग जाएगा कि भाई किस में कितना बढ़ा है और कितना घटा है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं डीवी के रिजल्ट को लेकर। देखिए, जिस प्रकार इस भर्ती को लेकर सचिव जी ने जो पॉजिटिव बयान दिया है कि हम इस भर्ती को जल्द पूरा करेंगे, तो उसको देख के तो यही लगता है कि आपका जो डीवी का रिजल्ट है वो आपको नवंबर में देखने को मिल जाना चाहिए। ठीक है, नवंबर लास्ट तक आपको जो है इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और जो है लेखपाल भर्ती के तुरंत बाद जो है आपका वीडियो का जो डीवी है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो बिल्कुल पॉजिटिव रहिए। उन्नीस सौ तिरपन इसमें सीट है और इस बार जितने भी मेहनत करने वाले छात्र हैं केवल और केवल सिलेक्शन उन्हीं को मिलेगा। इस बार जो है फ्रॉड छात्र, गलत छात्र एक भी इस भर्ती में सिलेक्शन नहीं ले पाएगा। इस बात से बिल्कुल आप बेफिक्र रहें। पिछली बार ये गड़बड़ हुई थी काफ़ी मात्रा में, तभी यूपी ट्रिपल एस सी ने इस एग्ज़ाम को कैंसिल किया था। तो इस बार ऐसा नहीं है। इस बार यूपी ट्रिपल एस सी ने, सरकार ने बिल्कुल ये एग्ज़ाम बहुत ही अच्छे ढंग से कराया है। और अगर थोड़ी बहुत गंदगी आगे निकल भी जाएगी तो वो डीवी के टाइम पकड़ में आ जाएगी। तो बहुत पॉजिटिव रहिए। अगर आपने मेहनत की है तो भरोसा करिए अपने ऊपर और अपनी मेहनत के ऊपर, आपका सिलेक्शन जरूर होगा, हम ऐसी कामना करते हैं। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।